और आज से देश में बहुत कुछ बदल रहा है ये बदलाव हमारी जेप पर असर डालेंगे तो ट्राफिक में सुधार भी दिखेगा इस बार लोकसभाद चुनाव की चलते पूर्ण बजट जुलाई में पेश हुआ था इसी वज़ा से नई प्रावधान अब लागू हो रहे हैं अब रेल यातरियों को मुफ्त बीमा मिलना बंद हो जाएगा इसके अलावा कई बदलाव, बैंकिंग, रेल टिकेट, ट्राफिक नियम, आधार, टीडियस, किसान क्रेडिट कार्ड में भी किये गए हैं ट्राफिक नियमों से लेकर बैंकों के लोन तक धेश में आज से कई नियम बदल गए हैं इसका सीधा असर हमारी जेप पर पड़ेगा आज से बैंकिंग, ट्राफिक, बीमा, टैक्स, आधार और पैंस से जुड़े कई नियमों में बदलाव होने जा रहा है एनवे से कुछ आपको रहात देंगे, तो कुछ आपकी सेविंग से होने वाले फायदे को कम करेंगे आज से ट्रेन का ओनलाइन टिकेट महंगा हो गया है ओनलाइन स्लिपर क्लास पर 20 रुपे का सर्वेस चार्ज देना होगा जबकि एर कंडिशन कोच में बुकिंग के लिए 40 रुपे चार्ज लगेगा अब बात मुबाइल पर पेमेंट अप की अगर आपने ए वालेट में केवाइसी नहीं कराया तो आज जरूर करा ले बिना केवाइसी पेमेंट अप से नहीं कर सकेंगे लें देन RBI के नए नियम के तहट केवाइसी जरूरी आज से गाड़ी के इंशूरेंस में आको ज़्यादा फायदा होगा आज से गाड़ी के इंशूरेंस के नियम बदले बीमा कंपनिया हर नुकसान को कवर करेंगी आपदा, तोड़, फोड़, दंगा से होने वाले नुकसान को भी कवर किया जाएगा किसानों के लिए भी फायदे की खबर है अब आसानी से बनेगा किसान क्रेडिट कार्ड अधिक तम 15 दिनों में कार्ड जारी करना होगा रेपोरेट से जोड़ेंगे बैंक लोन होम लोन और आटो लोन को रेपोरेट से जोड़ रहे हैं बैंक गरहागों को रेपोरेट में बदलाव का सीधा फायदा होगा एक घंटे में होम, आटो और परसनल लोन की सुविधा सितंबर का आगाज नए नियमों के साथ हो रहा है आज से ही नए ट्राफिक नियम लागू हो जाएंगे इन नियमों के उलंगन पर अब पहले के मुकाबले ज़्यादा जुर्माना लगेगा हलाकि राज्य सरकारों पर इसे लागू करने का कोई दबाव नहीं है लेकिन अगर वो इस कानून को लागू करते हैं तो केंद्र सरकार मदद करेगी टीम नियूज नीशन